नवश्कार दोस्तों आउल टी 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 तीरी चनल में आप सभी सात्यों का फिर से एक बार स्वागत है सात्यों आप सभी के लिए बड़ी अपडेट है क्योंकि आप सभी चाहते हैं कि बिहार में दूसरी चरण की शिक्षक वहाली जो है वो जल से जल्द आए लेकिन एक बात आप सभी मत बोलिएगा जादा से जादा रिक्ती यदि नहीं जोड़ा जाएगा तो बहुत ही दिक्कत होगा आप सभी को दूसरी चरण में शिक्षकों की भरती परिक्षा साथ दिसंबर से अब यहाँ पर कई साथी हमारे प्रश्न कर रहे हैं कि यदि इस प्रकार से होगा तो हम लोग तयारी कब करेंगे तयारी में आप सभी लगे रहे जो होगा बिल्कुल सही होगा आपके लिए अच्छा होगा लेकिन हम यही चाहते हैं कि अभी जो बहाली की प्रक्रिया चल रही है इसमें जितने भी साथी हमारे सफल हुए हैं उनको जल से जल्द विद्या ले दिया जाए और जो भी साथी वेटिंग में हैं अभी एक दो नंबर से अभी बचे हुए हैं तो जो भी साथी हमारे कॉंसलिंग नहीं करवाए हैं उनका जल से जल्द कॉंसलिंग हो और जितने भी रिक्ती बचे सभी दूस्तिरे चलन की शिक्षक बहाली में जोडा जाए जल्द जारी होगा एक लाख दस हजार पदों पर बहाली संभव सत्तर हजार पदों की अधियाचना शिक्षा विभाग ने भेजी हैं चालिस हजार से अधिक सीटे खाली रह गई पहले चरन की भरती में अभी कैसे पता चलेगा अभी तो जो भी साथी हमारे बचे हुए हैं क्योंकि आपको प दिया गया है तो उनको हटा के एक जगह उनको रिजल्ट दे के शिक्षक बना के अब जितने भी जगह उनका नाम है वो हटा के जल से जल्द मेरिट लिष्ट तयार किया जाए इसके उपर में हमारे साथी लगातार काम कर रहे हैं और इसका पढ़िनाम भी आप सभी के कि जो पिछले वाली रिखती है उसको छोर के ही सरकार आनन फानन में बहाली के प्रक्रिया जारी कर दे। मादमिक शिक्षक स्नातक प्रशिक्षित परदाना ध्यापक पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। अव्यारतियों को नोटिस भी भेजा गया है कि जल्द से जल्द आप अपना जो है वो स्वस्टी करन दे कि आपने गलत जानकारी दे करके क्यों फॉर्म अप्लाई किया क्यों समय बढ़वात किये और जो भी साथ हमारे अभी वेटिंग में है वो उनके ही बज़ा से हैं। जो कि गलत जानकारी दे करके उन्होंने फॉर्म अप्लाई कर दिया लेकिन कॉंसलिंग करवाने के लिए नहीं आए डीवी करवाने के लिए नहीं आए बीपीसी के सचिब ने बताया है कि आयोग जल्द ही इसके लिए विज्यापन जारी करेगा विज्यापन जारी होने के बाद आवेदन प्रक्रिया शुरू होगी आवेदन लेने की प्रक्रिया पूरी तरह ओनलेन रहेगी बीपेसी के अनुसार इसकी चरण में पिछरा अथी पिछरा कल्यान विवाग के अंतरगत भी शिक्षक और प्रताना ध्यापकों की भरती होगी अभी संभावित तिथी है आप सभी अपना कागजात पूरी कर लीजिए कई साथ ही हमारे कह रहे हैं कि सिर्फ 11 दिन का समय दिया जाएगा फॉर्म अपलाई के लिए देखिए ऐसा संभब नहीं है एक महिना का समय जरूर दिया जाएगा नहीं एक महिना का तो 25 दिन का समय जरूर दिया जाएगा रहे रहे एंसी यार्टी जो भी साती हमारे 6-8 के लिए तैयारी कर रहे हैं या 9-10 के लिए 11-12 के लिए सबसे पहले आप एंसी यार्टी के जो मूल बुक है 6-8, 9-10, 11-12 उसका आप अक्षर सह जो है वो अध्यान कीचिए और उसके बाद जो भी महत्वपुर्ण जानकारी होगा आप सभी के बीच में जरूर लाए जाएगा बस आप चैनल को सब्सक्राइब करके बैलकन की बटन जरूर दबा लीजिएगा और हम सभी एक जूट रहेंगे क्योंकि एक जूट रहना बिहार के लिए बहुती जरूरी है कि ऐसान हो कि आनन फानन में सत्तर हजार पर बहाली की परकिरिया आजाए और हमारे साथ ही इसमें सफल नहीं हो पाए इसलिए ज्यादा से ज्यादा रिक्ती छात्र शिक्षक अनुपात की अनुसार एक बार फिर से गरना किया जाए जब ये बहाली की प्रकिरिया पुर्ण हो जाएगी तब और इस बहाली की परकिरिया को पूर्ण करानी के लिए हम सभी को एक जूट रहना होगा जल से जल सेकेंड गटफ ज़री किया जाए यदि सेकेंड गटफ जल से जल जारी नहीं किया जाता है जो साथ हमारे बिलकुल ही बोर्डर पे है एक नमबर से वंचित है या cut up पार कर लिए है data worth से वनचित है यदि sheet रह जाती है तो सुब आभी कैस करेंगे case करेंगे तो भरती की प्रक्रिया रुखेगी क्योंकि court तो यही कहगा ना कि आपके पास sheet रहते हुए आपने बहाली को close case कर दिया तो इसलिए ऐसी नौबत ना आए हम सभी को इस चड़न की बहाली की प्रक्रिया को जल से जल समाप्त कराने के लिए प्रयास करना होगा आप बने रहे है और टेटी त्यारी चैनल के साथ पलपल गपडेट आप सभी को देता हूं स्वाधने बास आतियो